नमस्कार, आदाब। हफ्ते की बात उर्मिलेश के साथ के इस अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे देश में माहौल जो एक लोकतंत्र बनाम हिंदू राष्ट्र का बनाया जा रहा है इसी विषय पर, और हमारे साथ इसी विषय पर बात करने के लिए एक बार फिर से स्टूडियो में मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश जी। सर, स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत आपका। तो पहला सवाल तो यही कि अभी आ, कुछ समय से आ, बहुत देखा जा रहा है कि BJP जो कि सत्ता में है इस वक्त, उसके जो हमारे देश के जो लोकतांत्रिक ढांचा है उस पर और उसके साथ साथ जो संवैधानिक संस्थाएँ हैं उस पर हमले बहुत बढ़ गए हैं, जिसका सबसे ताज़ा उदाहरण है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का जिस तरीके से मजाक उड़ाया जा रहा है, चाहे वो सबरीमाला का मुद्दा हो या फिर अयोध्या पे जो उनका पूरा केस जो चल रहा है उस पर हो, वो अपना कुछ अलग ही एक आदेश लेकर चल रहे हैं। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, काफ़ी दिनों से <clears throat> ये एक ट्रेंड के तौर पे दिखाई दे रहा है। और इसके पीछे बहुत ठोस कारण है, क्योंकि जो मौजूदा जो सत्ता धारी दल है, ये पहले भी सरकार में रहे एनडीए वन के समय, लेकिन उस वक्त इनके पास सत्ता पूरी तरह इनकी नहीं थी, गठबंधन था, तो उसके अपने दबाव, अपने कॉन्स्टेंट्स थे, अपनी मजबूरियाँ भी कुछ थीं। लेकिन उस वक्त भी कोशिश की गई थी कि लोकतंत्र जो है अपना भारत का, जो सेकुलर डेमोक्रेटिक जिसको हम कहते हैं, संविधान के तहत चलने वाला, उसको थोड़ा सा बदला जाए। तो संविधान की समीक्षा के लिए उस वक्त भी एक आयोग बनाया गया और बड़ी कोशिश की गई कि इसको आगे बढ़ाया जाए, लेकिन खैर वो संभव नहीं हो सका। इस बार जो बहुमत मिला तो इनको जाहिर है पूरा बहुमत मिला, जो गठबंधन कहने के लिए है, सरकार यही चलाते हैं। सरकार को सिर्फ सरकार नहीं चलाती, बल्कि सरकार के पीछे बैठे जो लोग हैं, जो नागपुर में हैं या दूसरी जगहों पर हैं, जो शपथ जिन्होंने संविधान की नहीं ली है, वो लोग दरअसल दरअसल सरकार चलाते हैं। तो हमारा ये कहना है कि जो आप आ, सुप्रीम कोर्ट का जैसे आप जिक्र कर रही हैं, इसके अलावा भी शबरीमला के बारे में, अयोध्या के मामले में <clears throat> कोई भी ऐसा फैसला जो इनको अच्छा नहीं लगता है। ये पहली बार है कि सरकार में बैठे हुए लोग सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज कर रहे हैं। आप देखिए, इसके पहले भी जो सरकारें थीं, हम किसी भी सरकार को नहीं कह रहे हैं कि सौ फीसदी अच्छी थी या सौ फीसदी बुरी थी। हर सरकार में कुछ कमियां होती हैं और हर हर नेता में कुछ निगेटिव और पॉजिटिव होते हैं, लेकिन ये पहली सरकार है इस तरह की कि खुलेआम ये भारत के संविधान पर हमला कर रही है। इसके इसमें बैठे हुए लोग, इसको चलाने वाले लोग, आप कल्पना कर सकते हैं कि सत्ताधारी दल का प्रवक्ता ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन टेलीविज़न चैनलों पर बैठकर और खुलेआम सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ बोल रहा हो और ये धमकी भी दे रहा हो कि आपको समाज की भावना को समझना होगा, हिंदू समाज की भावना को समझना होगा। हमारा कहना है कि हमारा जो समाज है भारतीय समाज है, ये हिंदू समाज, मुस्लिम समाज, क्रिश्चियन समाज नहीं है। जो जो ये जो धर्मावलंबी हैं ये समुदाय हैं और हम सबका यकीन भारतीय समाज में है, हमारा सबका यकीन भारतीय संविधान में है। अगर हम अपने अपने धर्म के बंधु बांधव केवल देखेंगे तो फिर भारत की जनता को हम नहीं देख पाएँगे। और जिस हिंदू धर्म की बात आप करते हो उसमें दलित हैं, उसमें आदिवासी हैं, उसमें ओबीसी हैं, उसमें अपर कास्ट है, उसमें मिडिल क्लास है, उसमें लोअर कास्ट लोअर क्लास है। इतनी विविधता है पूरे के पूरे समाज में, तो आप धर्म के आधार पर अस्मिता कैसे आप तय कर सकते हैं? तो मुझे लगता है इस सरकार की सबसे बड़ी जो समस्या है वो ये है कि ये कुछ खास ढंग से पूरे समाज को व्याख्यायित करते हैं। जो हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं उनके बारे में भी इनका नज़रिया साफ नहीं है। वो कुछ ऐसे लोग जिनको सिर्फ भारत को अतीत में ले जाने की चिंता है कि फिर उसी पुराने दौर में ले जाएं, मनुवादी दौर में, ये उनका दरअसल असल दर्शन है, असल विचार है। इनका कोई मतलब किसी हिंदू धर्म से नहीं है। हिंदू धर्म के बारे में उसको बेहतर करना, हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों को अच्छी शिक्षा देना, अच्छी सेहत का प्रबंध करना, नौकरी का प्रबंध करना, इसका कोई मतलब नहीं है। ये है।
जी आ, इसी बात से एक ये बात भी जुड़ती है कि कहीं ना कहीं ये आ, जो हमारा संविधान है, जैसे आपने कहा कि जिस उस पर हमले जिस तरीके से कर रहे हैं, ये ये दरअसल सिर्फ एक तो पक्ष ये है कि वो उस पर हमला कर रहे हैं, लेकिन दूसरा पक्ष ये है कि वो एक अपना ही कोई विधान भी सामने लाना चाह रहे हैं। जैसे कि BJP के बहुत से नेताओं ने कहा है कि हम सत्ता में हैं तो हम संविधान को बदल सकते हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि रिजर्वेशन का सवाल हो गया या बाकी और तमाम चीज़ें, सेक्युलरिज्म का सवाल हो गया, उन सब चीज़ों को ये बदलने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, आप सही कह रही हैं। और कई बार आप देखती होंगी कि जैसे ये मजाक भी करते हैं किसी को भी, अरे आप तो सेकुलर हो, तो भाई भारत का संविधान सेकुलर है, उसका ये जवाब देते हैं। कई बार इनके जो प्रवक्ता हैं, जो उनको इतिहास की जानकारी नहीं है, संविधान सभा की जानकारी नहीं है, कि भाई संविधान में जो सेकुलर शब्द है वो बाद में जोड़ा गया, जब इसमें संशोधन हुआ था बहुत बाद में। वो भी कहते हैं कि भाई इंदिरा गांधी के बुरे दिनों में हुआ, जब वो इमरजेंसी का दौर था। <clears throat> तो दरअसल ये जो अज्ञान है इनका, ये इसलिए है क्योंकि इन्होंने संविधान ठीक से पढ़ा नहीं है और संविधान पढ़ना भी नहीं चाहते। संविधान कैसे बना इसके बारे में भी इनकी कोई जानकारी नहीं है, न तो इनकी संबद्धता उससे है, क्योंकि उस वक्त थे ही नहीं, इनके लोग नहीं थे। I mean RSS जो था, RSS आज़ादी की लड़ाई में शामिल नहीं था, इसलिए वो संविधान सभा में भी ठीक से उनके लोग नहीं थे। कुछ एक लोग थे जो बाद के दिनों में जनसंघ की स्थापना की। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो जनसंघ के संस्थापक थे, वो स्वयं संविधान सभा के सदस्य थे। लेकिन उस वक्त जो हिंदू महासभाई सोच के बहुत सारे लोग थे, उसमें वो भी एक थे। जनसंघ बाद में उन्होंने बनाया। nehru कैबिनेट के मंत्री भी थे बाद के दिनों में जब मंत्रिमंडल। तो हमारा ये कहना है कि ये जितने भी लोग थे उस वक्त, ऐसे गिने चुने लोग थे, लेकिन आज़ादी की लड़ाई में चूँकि बहुत सारी स्ट्रीम्स थी, बहुत सारी धाराएँ थीं, जो संविधान जब बन रहा था तो अगर आप उनके संकल्पों को देखिए, जो तमाम संकल्प इकट्ठा करके संविधान के और बाबा साहब भीमराव Ambedkar के समक्ष रखे गए थे, जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, कि भाई कैसे कै, इसको निरूपण कैसे किया जाए, तो संविधान की एक एक फाउंडेशन, जो एक एक बुनियाद है, वो हमारे यहाँ सेकुलरिज्म पर आधारित है। एक सेकुलर डेमोक्रेसी जो मिजाज के स्तर पर वैज्ञानिक हो, साइंटिफिक टेम्पर जिसमें हो, तो ये जो शब्द जोड़े गए हैं, ये शब्द भले बाद में जोड़े गए हैं, लेकिन संविधान की पूरी बुनियादी संरचना अपने देश की सेकुलर है। इसीलिए हमारे संविधान में स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है। हर धार धर्म के लोगों को आज़ादी है अपने ढंग से जीने की, उपासना पद्धति की, लेकिन स्टेट का कोई धर्म नहीं है। तो ये बहुत सारी जो अज्ञानता इनकी है, दरअसल इसलिए भी है क्योंकि इनको सूचना पर, ज्ञान पर, पढ़ाई लिखाई पर और सही ढंग की पढ़ाई लिखाई पर यकीन नहीं है, तो इसीलिए ये सब बातें कर रहे
जैसे कि आपने कहा कि स्टेट का कोई धर्म नहीं है, लेकिन हम पिछले कुछ सालों से देख रहे हैं कि जो धार्मिक आयोजनों, वो भी ख़ास तौर से एक ख़ास धर्म के आयोजनों पे जो सरकारी खर्च है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ख़ास तौर से हिंदी पट्टी में बहुत ज़्यादा। खैर, एक चीज़ ये भी है कि जैसे आपने सेकुलर इसकी बात की, उसमें सेकुलरिज्म को एक अपशब्द बना दिया है इन्होंने, उसको एक बहुत ही बुरा शब्द, जबकि आप कर रहे हैं।
हैं। मैंने कहा ना आपको कि बहुत सारे लोगों को मजाक करते हैं, यार आप सेकुलर है।
जी।
अरे भाई, भारत का संविधान सेकुलर है, हमें इस बात का गर्व है कि हम हम सेकुलर हैं, हमें इस बात का गर्व है कि हमारा संविधान सेकुलर है, हमें हमें इस बात का गर्व होना चाहिए कि आज़ादी की लड़ाई में सेकुलर डेमोक्रेटिक इंडिया बनाने का सपना देखा गया था और उसी लक्ष्य के तहत हम हमने शुरुआत की।
जी।
अब उसमें एक जैसे ये बहुत सारे झूठ बोलते हैं और इन दिनों सोशल मीडिया पर चूंकि झूठ उगलने की मशीन बहुत एक्टिव है, अब इस इसके ट्विटर के सीईओ आए हुए हैं, बहुत सारा अब डिबेट इस पर भी चला है कि भाई फेक न्यूज़ को कैसे रोका जाए या जो ट्रोल पूरी की पूरी ब्रिगेड है उसको कैसे कमज़ोर किया जाए या उसको ख़त्म कैसे किया जाए। देखिए, ये चीज़ें नहीं ख़त्म होंगी क्योंकि इस देश में सबसे अधिक जो ट्रोल सेना है, सबसे अधिक जो फेक न्यूज़ है, वो सत्ताधारी जो संरचना है, सत्ताधारी जो दल है, उसके लोग कर रहे हैं। वहीं से सारी चीज़ें इंजीनियर्ड हो रही हैं ज़्यादातर। मैं ये नहीं कहूँगा कि पूरी तरह सौ फीसदी, तो सबसे बड़ा खतरा फेक न्यूज़ का, फेक इन्फॉर्मेशन का वहाँ से है। उनके पास सबसे बड़ी ट्रोल मशीन है। अब जैसे उदाहरण के तौर पे अभी Patel साहब की जो सबसे ऊंची मूर्ति लगाई गई, उस दौरान मैंने देखा कि सोशल मीडिया पर क्या मेन स्ट्रीम मीडिया में ये प्रचारित करने की कोशिश की जा रही थी कि सरदार वल्लभ भाई Patel, उन्होंने सोमनाथ मंदिर को सरकारी खर्च से बनवाया और ये भी बता दिया कि कैसे, एक ने तो ये भी बोल दिया कि वही जा वो वो गए थे वहाँ पर, जबकि सरदार Patel का आप जानती हैं कि निधन हो गया था और जो सोमनाथ मंदिर का जो उद्घाटन या उसका अनावरण जो भी कह लीजिए, वो उसके बाद हुआ, उनके निधन के बाद हुआ। राजेंद्र प्रसाद जी गए थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नहीं चाहते थे सरकार में जो लोग थे कि राष्ट्रपति जाएं, लेकिन खैर वो गए। आ, लेकिन बहुत दिलचस्प बात मैं आपको बताऊं, ये प्रपोजल आया था सरकार में कि सोमनाथ मंदिर का जो पुनर्निर्माण है उसको सरकारी पैसे से किया जाए। सरकार में ये बिल, ये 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 एक संकल्प पास भी हो गया, लेकिन महात्मा गांधी को ये बात पसंद नहीं आई। उन्होंने सरदार Patel को और nehru दोनों को कहा कि ये ये गलत होगा, राज्य का कोई धर्म नहीं है, इसलिए आप लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। सरदार Patel ने इमीडिएटली वो बात मान ली और महात्मा गांधी के सुझाव पर ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, ये ये हर जगह उपलब्ध है। महात्मा गांधी के कहने पर सरदार Patel जो गृह मंत्री थे भारत के, उन्होंने सरकारी पैसे से मंदिर के निर्माण का जो पुर, जो पुराना प्रस्ताव था उसको दरकिनार करके और उसको सहकारी ढंग से या समाज के या समुदायों के पैसे से या अलग-अलग ट्रस्टों के पैसे से इस तरह से वो किया गया। तो मेरा ये कहना है कि ये भ्रम फैलाना, गलत सूचनाएं देना, ये इनकी पुरानी आदत है।
अ, ये जो चैलेंज जिसकी आप बात कर रहे हैं, एक नज़रिए से देखा जाए तो सिर्फ संविधान की तरफ नहीं, हमारे देश के इतिहास के सामने भी है, क्योंकि वो उसी फेर में कि अपने आप को भारत की जो लोकतांत्रिक, जिस तरीके का लोकतंत्र भारत बना है, उस पूरी प्रक्रिया में अपने आप को फिट करने के लिए जो अभी जो चल रहा है कि आप nehru को बहुत ख़राब दिखाएं और Patel को बहुत अच्छा दिखाएं, हाँ, वो बहुत दिग्गज नेता हैं हमारे इतिहास के, लेकिन उन दोनों की ही के ही बारे में जो गलत अफवाहें फैलाई जा रही हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, पंडित जवाहरलाल nehru हों या सरदार Patel हों, जितने भी आज़ादी की लड़ाई के बड़े नेता हैं, उनके अपने पॉजिटिव्स और उनके सरकार में आने के बाद बहुत सारे निगेटिव्स भी रहे। मैं जवाहरलाल nehru की बात अगर मैं शुरू करूं, क्योंकि सरदार Patel पर अभी मैंने टिप्पणी की, तो जवाहरलाल nehru ने इस देश में सोशल लेवल पर, राजनीतिक लेवल पर अगर देखा जाए तो बहुत बड़ा काम किया उन्होंने। जो एक डेमोक्रेटिक सेकुलर जो आकार है, जो संरचना है अपने अपने शासन की, उसकी बुनियाद डालने में उनका एक अहम रोल है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्होंने गलतियाँ नहीं की। एक प्राइम मिनिस्टर के रूप में, प्रशासन के मुखिया के रूप में उन्होंने बहुत सारी गलतियाँ की। केरल से लेकर कश्मीर तक, है, आप हर अनेक जगहों पर आप देख सकते हैं, जैसे शिक्षा को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर, ये जो दो क्षेत्र थे इनको लेकर गलतियाँ की। मेरा मानना है कि साझा शिक्षा पर ज़ोर देना चाहिए था। मेरा मानना है कि हेल्थ को पूरी तरह स्टेट्स को, क्योंकि स्टेट्स भी उन दिनों Congress के पास थीं, तो स्टेट्स को ये करना चाहिए था कि सेहत जो है एक ऐसा सेक्टर हो जिसमें कि राज्य का निवेश सबसे ज़्यादा हो और लोग जो हैं उनको प्राइवेट में ज़्यादा खर्च ना करना पड़े। तो ये सब बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी हम आलोचना कर सकते हैं। लेकिन आज के इस अंधेरे दौर को जब देखते हैं जिसमें अज्ञान, जिसमें आ, आ, एक दूसरे के प्रति नफरत, ये जो अंधेरा युग है, ये यूँ कहा जाए कि राजनीति में लघु मानवों का अंधेरा युग है। तो लघु मानवों के लघु लघु मानवों के इस अंधेरे युग में तो nehru, Patel, अम्बेड Ambedkar तो खैर बहुत बड़े नेता थे, उनको शासन का मुखिया बनने का तो मौका नहीं मिला। लेकिन nehru, Patel और जितने और नेता आपके हैं शुरू के दौर के, वो तो एक बड़े आकाशदीप की तरह लगते हैं आज के अंधेरे युग में, कि जो रास्ता दिखाते हैं कि आखिर हम अपनी इस डेमोक्रेसी को जो वाकई खतरे में है, जो संविधान खतरे में है, उसको कैसे हम बचा सकते हैं। तो आ, मुझे नहीं लगता कि आज के नेताओं से उनकी तुलना हो सकती है। हम उनकी आलोचना कर सकते हैं, लेकिन उनके कंट्रीब्यूशन को हम इग्नोर नहीं कर सकते।
तो आखिरी सवाल उर्मिलेश जी यही रहेगा कि दरअसल ये जो पूरा इन्होंने खड़ा कर दिया है कि आप दरअसल संविधान पे हमला कर रहे हो, आप पूरी व्यवस्था बदलना चाहते हो, ये 2019 का एजेंडा पूरी तरीके से इन्होंने बदल दिया है। अब चुनाव हम दूसरे मुद्दों पर नहीं, शिक्षा, स्वास्थ्य, इन सारी चीज़ों पे नहीं, हम यही इसी पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं कि आप अपने देश का संविधान किस तरीके से का देखना चाहेंगे।
देखिए, एक बड़ी बात आपके सवाल के जवाब में मैं ये ज़रूर अर्ज करना चाहता हूँ कि इसलिए इनके इनके इनका हौसला थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा है कि हर डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस पर अटैक कर रहे हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ही क्यों ना हो, या एजुकेशन में जिस तरह से बिल्कुल ऑटोक्रेटिक इंटरवेंशन, बल्कि इसको इंटरवेंशन ना कहिए, हमला, हाँ, जिस तरह का हो रहा है, उसकी उसके पीछे एक बड़ा कारण यह है कि जो आ, हमारे समाज में जिस तरह का रेजिस्टेंस बिल्डअप होना चाहिए था इनके आ, हमलों के खिलाफ, वो नहीं है।
ये एक सच्चाई है सेकुलर डेमोक्रेटिक जो अपने को कहने वाली राजनीतिक धाराएँ हैं उनकी कमजोरी है कि वो जो vast majority of Indian people हैं, जो भारत की जनता का बड़ा हिस्सा है, जिसके लिए रोज़गार बड़ा मसला है, जिसके लिए शिक्षा बड़ा मसला है, जिसके लिए सेहत बड़ा मसला है, उनके बीच में आपने काम नहीं किया। और अब जैसे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में हाल के दिनों में गया था, मैंने देखा कि वहाँ पर छत्तीसगढ़ में तो कम, लेकिन मध्य प्रदेश में धर्म का जो चेहरा है, धर्म का जो मैं जो एक आडंबरी चेहरा, धर्म का अच्छा भी चेहरा हो सकता है, लेकिन आडंबरी चेहरा इतना हावी है कि राजनीति को उसने ऐसा लगता है कि शिकंजे में ले लिया है। लेकिन छत्तीसगढ़ में जब मैं गया तो मुझे आश्चर्य हुआ कि वहाँ किसानों के मसले बहुत महत्वपूर्ण हैं। क्यों? क्योंकि शहरों में आपको ज़रूर दिखाई देता है धर्म का आडंबर, लेकिन जैसे ही आप गाँव में और कस्बों की तरफ उतरते हैं, छोटी जगह सड़क जहाँ चौड़ी कम होती है, जहाँ पतली सड़क होती है, वहाँ जैसे ही आप जाते हैं आपको लगता है कि किसान बेहद परेशान है। डिस्ट्रेस, I mean इतनी ज़्यादा परेशानी है कि उसकी वजह से सरकार के प्रति नाराज़गी है। सवाल इस बात का है कि जो राजनीतिक रूप में काम करने वाले लोग हैं, जो सोशल लाइफ में हैं, वो कैसे इस नाराज़ तबके को गोलबंद करते हैं, अपने साथ मोबिलाइज करते हैं, सो that कि जो Constitution पर हमला है, जो डेमोक्रेसी पर हमला है, उसके खिलाफ एक बड़ा बचाव का मोर्चा खड़ा कर सकें। तो एक समस्या हमारे देश में अपने को विपक्षी कहने वाले दलों की भी है कि एक बड़ी ताकत, एक बड़ा आंदोलन, एक बड़ा जागरण वो नहीं कर पा रहे हैं। शायद उसकी वजह यह है कि शक्तियाँ बिखरी हुई हैं और जो हमला करने वाले लोग हैं उनके पास कारपोरेट की बड़ी ताकत है और कारपोरेट जो भारत का है उसमें विविधता का अभाव है। वह सत्तारूढ़ दल के सबसे जो वर्चस्व वर्चस्व वाले लोग हैं, जो जो उनके साथ वो जुड़ गया है। तो ये एक बड़ा खतरा हमारी डेमोक्रेसी के लिए है।
जी, हमारे साथ अपने विचार साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।